हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि हम मानसून सीजन में अपने money plant की केयर किस तरीके से करें कि उसकी ग्रोथ बहुत ही तेज़ी से हो। जो मानसून सीजन होता है, इस टाइम पे money plant की ग्रोथ सबसे ज़्यादा तेज़ी से होती है। तो इस टाइम पे हमें कुछ काम करने हैं जिससे हमारा money plant बहुत ही तेज़ी से ग्रो करे। ये देखिए, ये हमारा money plant है। ये लगभग सात साल पुराना है और आप इसकी ग्रोथ देख सकते हैं। इसकी बहुत ही ज़्यादा और अच्छी ग्रोथ है और इस money plant की बहुत सारी हमने कटिंग्स करके इधर उधर बांट भी दी हैं। इस सीजन में money plant बहुत ही तेज़ी से ग्रोथ करता है। इसके लिए करने होते हैं हमें कुछ काम। तो सबसे पहले जो हमारा काम है वो है, तो हमें क्या करना है, money plant आपने पॉट में लगाए हैं, जब भी बारिश हो उन पॉट को आपने अगर अंदर रखे हैं बंद एरिया में, तो उन पॉट को बाहर निकाल के बिल्कुल बारिश में रख दें, जहाँ पे पॉट में अच्छे से बारिश आ सके। बारिश के पानी में बहुत ही ज़्यादा मिनरल्स होते हैं जो money plant की ग्रोथ के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छे होते हैं। इसलिए जब भी बारिश हो अपने पॉट्स को आप बाहर रख दें। और अगर आपके कुछ money plant बड़े हैं या फिर ऐसी जगहों पे हैं जिसे आप बाहर नहीं निकाल सकते, जैसे मेरा जो दूसरा वाला money plant है ये इतना, ये बहुत ज़्यादा बड़ा है। साथ ही जिस जगह पे हमने इसे लगाया हुआ है वो बिल्कुल फिक्स जगह पे है, सीमेंट की एक छोटी सी क्यारी पे ये लगा हुआ है। तो हम ऐसे money plant को हम बाहर नहीं निकाल सकते। तो इसके लिए हमें क्या करना है, कोई भी बर्तन बाहर से रख दें जिसमें आप बारिश का पानी इकट्ठा कर सकें। जैसे मैंने ये मग रखा हुआ है और इसमें बारिश का पानी इकट्ठा हो रहा है। और उसके बाद हमें लेनी है एक स्प्रे बोतल। कोई भी स्प्रे बोतल ले लीजिए। मेरी स्प्रे बोतल ख़राब हो रही है तो मैं ले रही हूँ कोल्ड ड्रिंक की बोतल। और कोल्ड ड्रिंक की बोतल के जो कैप है उसमें मैंने करे हैं बारीक होल। होल बनाने से क्या होता है, जो हमारा ये बोतल है ये स्प्रे बोतल का काम करेगी। और अब हमने ये बारिश का पानी जो हमारा money plant अंदर लगाया हुआ है उसमें हम इस बारिश के पानी से पत्तियों में स्प्रे कर लेंगे। उस क्या करूँगी, स्प्रे बोतल से पूरे money plant में स्प्रे कर लूँगी। स्प्रे हमें पत्तियों के आगे पीछे दोनों तरफ करना है, जितना हो सके हम पूरे money plant में अच्छे से स्प्रे कर लेंगे। बारिश का पानी हमारी प्लांट के ग्रोथ के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहता है और money plant के लिए ये टाइम सबसे ज़्यादा अच्छा है। इस सीज़न में money plant बहुत ही तेज़ी से ग्रो करता है और बारिश का पानी डालने से इसकी ग्रोथ और भी ज़्यादा तेज़ हो जाती है। तो इस तरीके से हम पूरे money plant को अच्छे से पानी से स्प्रे कर लेंगे। और इसके बाद हमें जो दूसरा काम करना ये करना है, money plant की अगर हमारी जो टहनियाँ हैं, बहुत लंबी लंबी सी हो गई हो तो हम इनकी कटिंग कर देंगे। कटिंग करने से हमें दो फ़ायदे होते हैं। एक तो हमें नए नए प्लांट मिल जाते हैं। ये देखिए, जहाँ पर से नोड एरिया है, उसके नीचे से हम इसे कट कर देंगे। इससे हमें बहुत सारी कटिंग मिल जाएगी और साथ ही हमारा जो प्लांट है वो काफ़ी ज़्यादा बुसी बन जाएगा। नहीं, अगर हम money plant की कटिंग नहीं करते हैं तो एक लंबी सी डंडी सी रह जाती है, जो देखने में अच्छी नहीं लगती है। और कटिंग करने के बाद, और और जिस एरिया से हम money plant की कटिंग करते हैं, उसकी जो नीचे की सारी नोड एरिया से नए नए money plant की कलियाँ निकलने लग जाती है। इससे हमारा money plant बहुत ही ज़्यादा घना हो जाता है। तो मैं, मैंने कुछ इसकी कटिंग्स ले ली हैं और अब हम इस टाइम पे इसकी कटिंग भी ग्रो करेंगे। इस टाइम पे अगर आप money plant की कटिंग ग्रो करते हैं तो वो इस टाइम पे कटिंग बहुत ही तेज़ी से उनमें रूटिंग हो जाती है। ये मैंने सिंपल मिट्टी ली हुई है, हमारी गार्डन की पुरानी मिट्टी है, इसमें मैंने कोई भी कंपोस्ट ऐड नहीं की है। और इस पैकेट में अब मैं सारे money plant की जो कटिंग्स हैं, ये लगभग आठ नौ कटिंग है, इन सारी कटिंग्स को मैं इसमें एक साथ लगा दूँगी। कटिंग आप जब भी लगाएँ तो एक साथ बहुत सारी कटिंग्स लगाएँ, क्योंकि कुछ कटिंग हमारी ख़राब हो जाती हैं और कुछ कटिंग चलती है। तो इस तरीके से मैंने पूरे पैकेट में ये कटिंग्स लगा दी हैं। और आप देखिए, आप money plant को किसी में भी लगाएँ, चाहे पॉट हो या फिर छोटा सा पैकेट ही हो, money plant लग, हर किसी में लगा हुआ बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है। तो इस तरीके से मैंने इसकी कटिंग ग्रो कर ली है। और इस कटिंग को मैं एक एक पॉट के साइड में रख रही हूँ जहाँ पे बिल्कुल हल्की सी छन के आधे एक घंटे की सनलाइट आती है। और ये जो मेरा money plant है, ये भी एक पॉट पे लगा हुआ है और ये money plant मेरा सिर्फ एक money plant मैंने कटिंग से लगाया था और ये money plant मेरा इतने अच्छे से ग्रो कर रहा है। money plant को अगर आप कटिंग नहीं करते हैं तो वो बहुत ही लंबी लंबी सी उसकी बेल हो जाती है, वो देखने में बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है। अगर आपकी money plant की कोई लंबी सी बेल हो रही हो तो आप उसको उसी पॉट में थोड़ा सा मिट्टी में दबा दें। अगर आप इस तरीके से money plant की जो लंबी लंबी सी बेल हो जाती है उन्हें मिट्टी पे दबा देंगे तो वहीं पे से उसमें रूटिंग स्टार्ट हो जाएगी और वहाँ पर से ही वो प्लांट काफ़ी ज़्यादा आपका घना बन जाएगा। इस तरीके से आप जितनी भी लंबी लंबी बेल हो रही है उसे या तो मिट्टी में दबा दें या फिर उनकी कट करके उसी पॉट पे लगा दें। इससे हमारा money plant काफ़ी ज़्यादा बुसी हो जाता है। बरसात के सीज़न में money plant के लिए बारिश का पानी सबसे ज़्यादा अच्छा होता है। इस टाइम पे इस टाइम पे आप money plant में कोई भी fertilizer ना डालें, सिर्फ आप इसे बारिश का पानी दें, इससे ही आपके money plant की ग्रोथ बहुत ही ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।